इस चैनल पर दिखाई गई वीडियो केवल इंटरनेट से ली हुई जानकारी के आधार पर प्रकाशित की जा रही है। लाहौर पहुँच गया था सेना का ये जवान, पाक के थाने पर फहराया था तिरंगा पाली। सर्जिकल स्ट्राइक को अंजाम देने वाले देश के शूरवीरों ने 38 आतंकियों को मार गिराकर एक बार फिर 1965 में हुए भारत पाक कश्मीर युद्ध की याद को ताज़ा कर दिया है। ठीक इक्यावन साल पहले 1965 में राजस्थान पाली के पराक्रमी BRIGADIER HARI सिंह ने भारतीय सेना का नेतृत्व करते हुए लाहौर के पुलिस थाने पर तिरंगा फहरा दिया था। कौन थे BRIGADIER HARI सिंह? पाली के गलथनी गाँव के BRIGADIER HARI सिंह देवरा के नेतृत्व में भारतीय सेना ने पाकिस्तान में लाहौर के बरकी पुलिस थाने पर तिरंगा फहराकर पाली का नाम पूरे देश में रोशन कर दिया था। हरि सिंह की कैवलरी पाक सैनिकों के आत्मसमर्पण के बाद ही वहाँ से वापस अपने वतन में लौटी थी। देवरा का सैयद दस्ता लाहौर शहर से मात्र छह मील दूर रहा था। देवरा उस समय 18 कैवलरी के कमांडर थे। बाद में वे ब्रिगेडियर बने और 1973 में उन्हें राष्ट्रपति वीवी गिरी ने अति विशेष सेवा मेडल देकर पुरस्कृत भी किया। संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद के प्रस्ताव पर लौटे सैनिक 1965 में भारत और पाकिस्तान के बीच हुए युद्ध को कश्मीर युद्ध का नाम भी दिया गया था। ये युद्ध संयुक्त राष्ट्र के दखल के बाद 22 सितंबर 1965 को खत्म हुआ था। संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद ने सर्वसम्मति से एक प्रस्ताव पारित किया किया, जिसमें दोनों देशों को बिना शर्त के युद्ध विराम करना था। खुली रोवर जीप में सवार होकर दिया था करो या मरो का नारा। हरि सिंह ने अपने सही जीवन की डायरी भी लिखी थी। उनके बेटे जयेंद्र सिंह गलथनी के अनुसार युद्ध की डायरी में जिक्र किया है कि वे उन दिनों सियालकोट में एक मुस्लिम टुकड़ी का नेतृत्व कर रहे थे। उनकी टुकड़ी खेमकरण सेक्टर के बरकी पुलिस स्टेशन को फतेह कर इच्छोगिल नहर तक पहुँची तो एक वायरलेस मैसेज से पता चला कि वे पाकिस्तान में बहुत आगे तक पहुँच चुके हैं और दोनों ओर से पाक सेना से घिर चुके हैं। हालात देखते हुए उनकी कैवलरी ने सूबेदार अयूब खां, जो बाद में सांसद बने, के सहयोग से आर्टिलरी फायर खोल दिया। करो या मरो की स्थिति में लेफ्टिनेंट कर्नल देवरा ने खुली रोवर जीप में सवार होकर टुकड़ी का हौसला बढ़ाया। वहां 18 कैवलरी के दस्ते ने 13 टैंक नष्ट किए। इच्छोगिल नहर के पास पहुँचने वाले पहले भारतीय सैन्य अधिकारी देवरा ने बरकी पुलिस स्टेशन लाहौर को अपने कब्जे में कर तिरंगा फहराया। इसी के चलते उन्हें गैलेंट्री प्रमोशन दिया।